Hey guys, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। इस सेशन में अब जैसे मैंने लास्ट सेशन में कहा था, अब सर्किट्स फिर से वही Kirchhoff's लूप रूल यूज़ करना है कि वोल्टेजेस हमें डील करनी है, लेकिन यहाँ पर दो ऐसे पॉइंट्स होंगे जिनका पोटेंशियल हम असाइन नहीं कर पाएँगे। तो एक के लिए हम एक्स लेंगे, दूसरे के लिए वाई लेंगे। तो दो इक्वेशंस एक्स और वाई अननोन्स हैं, पहले निकालने पड़ेंगे, फिर जाके हम चार्जेस को निकाल पाएँगे। So without wasting time let's start. यहाँ पर ज़ीरो, यहाँ पर ज़ीरो, यहाँ पर भी ज़ीरो, यहाँ पर भी ज़ीरो। ये तो पिछले सेशंस में कंटिन्यूअसली हम करते आ रहे हैं। Zero minus two is minus two volt, higher to lower आप जा रहे हैं। Zero plus three is plus three, तो लोअर टू हायर आप जा रहे हैं। Zero plus four is plus four, again lower to higher आप जा रहे हैं, वोल्ट वोल्ट। और यहाँ पर तो कैपेसिटर हैं, यहाँ पर भी कैपेसिटर हैं, यहाँ से भी कैपेसिटर हैं, तो बाकी पॉइंट्स का हम नहीं कर पाएँगे। सो, अ, दो पॉइंट्स ऐसे हैं। यहाँ इस पॉइंट का पोटेंशियल हम एक्स लेते हैं, ये भी है। अब यहाँ से यहाँ जब आप जाएँगे तो कैपेसिटर है, तो फिर से इसका हम नहीं कर पाएँगे। तो इसका बैटरी होती तो लिख पाते, लेकिन बैटरी नहीं है, कैपेसिटर है, तो इसका हम वाई लेते हैं। ओके, इसका हम वाई लेते हैं। अब यहाँ से यहाँ बीच में बैटरी है तो लिख पाएँगे, तो y माइनस फाइव, अब हायर टू लोअर जा रहे हैं तो y minus five, y minus five. अब दो अननोन्स है एक्स और वाई, तो दो आइसोलेटेड रीजन्स हम लेंगे। दो आइसोलेटेड रीजन्स के लिए दो इक्वेशंस, उनको सॉल्व करके एक्स और वाई निकाल देंगे। तो इसको Q1 कहते हैं, capacitor 1 Q1, capacitor 2 Q2, capacitor 3 तो Q3, capacitor 4 तो Q4, capacitor 5 तो Q5, capacitor 6 तो Q6। अब आइसोलेटेड रीजन, पहले आइसोलेटेड रीजन जिसमें x आएगा, तो यहां से, यहां से, यहां से, चलिए ये तो छोटा वाला ही आइसोलेटेड रीजन आ गया, इसे कहते हैं I R one. Okay, I R one, isolated region one. अब रिमेंबर दो हमने लेने हैं, ओके, दो हमने लेने हैं, तो दूसरा, दूसरे में वाई आना चाहिए, दूसरे में वाई, तो यहां से शुरुआत करनी पड़ेगी, यहां से, यहां से जाएंगे, ये एक कैपेसिटर है। अब यहां से नहीं जा सकते हैं क्योंकि ये बैटरी है, बैटरी के थ्रू नहीं जा सकते हैं, कैपेसिटर के थ्रू जाना होगा, तो यहां पर आना पड़ेगा। फिर ये वाला कैपेसिटर, ये आपका आइसोलेटेड रीजन कंप्लीट, इसको कहते हैं I R two, I R two. दोनों आइसोलेटेड रीजन्स के लिए हम इक्वेशंस लिखते हैं। Okay, remember total charge in isolated region is zero. I R one के लिए, I R one के लिए Q one plus Q two plus Q three is equal to zero, okay, is equal to zero. Okay, now Q1, 5 into x minus minus 2. Remember x को रेफरेंस बनाना है, ओके, x को रेफरेंस बनाना, so 5 into x minus minus 2, 5 into x minus minus 2.
plus Q two, two ये रहा, five into x minus three, five into x minus three, Q three, Q three, Q three नहीं, क्यू फोर हमें लेना है, ये वाला है क्यू फोर, क्यू थ्री हमें नहीं लेना है, क्यू फोर हमें लेना है। सो क्यू फोर, क्यू फोर के लिए five into x minus y, okay, दो अननोन्स आ रहे हैं, five into x minus y, five into x minus y is equal to zero, okay, is equal to zero. So this implies five x, five x, five x, fifteen x, okay, fifteen x, y का देख लें, y तो एक ही जगह पर है तो minus five y, minus five y. अब कॉन्स्टेंट्स देख लें, minus minus plus five into two is ten, so plus ten. यहां पर minus fifteen, five into three is fifteen, यहां पर तो है नहीं, this is equal to zero. So this implies fifteen x minus five y is equal to, अब ten minus fifteen is minus five, minus five यहां लाएंगे तो प्लस फाइव बन जाएगा, फाइव से लेकिन कैंसिलेशन साथ में होगा, ओके, फाइव से कैंसिलेशन, फाइव इंटू वन फाइव, यहां पर फाइव इंटू थ्री, तो ये बन जाएगा three x minus y is equal to one, three x minus y is equal to one, call this equation one, okay, equation one, ठीक है, फाइन। uh, अब जाके दूसरे आइसोलेटेड रीजन के लिए, ओके, दूसरे आइसोलेटेड रीजन के लिए, इस वाले के लिए Q4, इस प्लेट की चार्ज Q4, ये तो इस, ये वाला प्लेट इस आइसोलेटेड रीजन को बिलोंग कर रहा है, ये वाला प्लेट इस आइसोलेटेड रीजन को बिलोंग कर रहा है, Q4, Q3, Q5 और इसका Q6, okay, so Q4 plus Q3 plus Q5 then plus Q6 is equal to 0, okay, is equal to 0. So this implies Q4 ये रहा। अब y को रेफरेंस बनाना है, रिमेंबर y के लिए हम डेवलप कर रहे हैं तो y को रेफरेंस बनाना, सो 5 into y minus x, यहां इस वाले रीजन में हमने x को रेफरेंस बनाया था तो x minus y लिया था, लेकिन अब y को रेफरेंस बनाना है तो y minus x लेंगे, सो 5 into y minus x, 5 into y minus x plus Q3, Q3, 3 वाला ये रहा, 5 into y minus 4, 5 into y minus 4, फिर जाके Q5, Q5 ये रहा, 5 into y minus 5 minus 0, remember y वाला साइड ही रेफरेंस बनाना है, तो 5 into plus 5 into y minus 5 minus 0, minus 0, फिर जाके Q6 plus Q6, Q6, यहां से तो y है, यहां से 0, तो y minus 0, 5 into y minus 0 is equal to 0, okay, is equal to 0. So this implies Five y, five y, five y, five y, चार है, five into four is twenty, twenty y, twenty y. फिर एक्स का देख लेते हैं, एक्स तो एक ही जगह पर है तो minus five x, okay, minus five x. फिर जाके कॉन्स्टेंट्स देखते हैं, यहाँ पर तो है नहीं, यहाँ पर minus five into four is twenty, यहाँ पर plus minus is minus twenty five, यहाँ पर तो जीरो ही है, this is equal to zero, okay, this is equal to zero. So this implies twenty y minus five x is equal to 20 plus, uh, 25 is, uh, 45, uh, minus 45 उस साइड से लेंगे तो प्लस 45, 45, फिर से 5 से कैंसिलेशन कर लेंगे, ओके, uh, 5, 5 into 4 is 20, 5 into 9 is 45, तो 4y यहाँ पर ही लिखते हैं, 4y minus x minus x is equal to 9, is equal to 9। ये हमारे पास दूसरी इक्वेशन आ गई एक्स और वाई के लिए, ओके, एक्स और वाई के लिए। सो इक्वेशन 1 और इक्वेशन 3 को आप, 2 को आप सॉल्व करना है to find out x and y. अब नोट करें यहां पर 3x है और यहां पर माइनस एक्स है, तो इसको 3 से मल्टीप्लाई कर लेंगे, फिर ऐड कर लेंगे, तो 3x माइनस 3x फिर कैंसिलेशन होगा। तो वो अब नेक्स्ट पेज के पेज पे कर लेते हैं। Equation 2 into equation 2 into 3, equation 2 into 3, 3 से multiply, 4 into 3 is 12, 12y, 12y minus minus 3x, 3 से ही मल्टीप्लाई करना है, 3x is equal to दूसरे साइड में क्या है 9, सो 3 into 9 is 27, 27। ये अब इक्वेशन 3, ओके, इक्वेशन 3। इक्वेशन 1 जो है वो आपके पास है 3x minus y is equal to 1, वो भी लिखते हैं 3x minus y is equal to 1, 3x minus y is equal to 1, ये तो इक्वेशन 1 है, जस्ट रीराइटिंग इक्वेशन 1। अब जरा सॉल्व कर लेते हैं, ऐड कर लेते हैं, minus three x plus three x will cancel out, तो एडिशन, आ, ये तो कैंसिल आउट होगा, twelve y minus y is eleven y, okay, eleven y, फिर जाके twenty seven plus one is twenty eight, so y आ रहा है twenty eight divided by eleven volt, twenty eight divided by eleven volt, which is 2 point something, okay, 2.5 कुछ आ रहा है, 2 point something, okay, y is 2.5 around, 2.5 के आसपास। तो ये तो y आ गया। अब y का वैल्यू इक्वेशन 1 में यूज कर लेते हैं to find out x, so equation 4, Four in one implies three x minus y, तो minus twenty eight divided by eleven, उसे यहां लेके लाते हैं तो प्लस बन जाएगा twenty eight divided by eleven plus one, plus one. So this implies three x is equal to eleven into one is eleven, twenty-eight plus eleven, twenty-eight plus ten is thirty-eight, thirty-eight plus one is thirty-nine, thirty-nine divided by eleven. So this implies कुछ कैंसिलेशन होगा, three into one, three into three, तो x is equal to thirteen divided by eleven. Okay, thirteen divided by eleven, call this equation five. तो ये आ रहा है समथिंग लाइक, uh, two point five कुछ, और ये आएगा one point something, okay, one point something, one point something. चलिए x और y मिल गए। अब हम चार्जेस जो है वो निकाल सकते हैं। ओके, चार्जेस जो है वो निकाल सकते हैं। चार्जेस निकालने के लिए Q one, Q one, Q one five into, अब x जो है, x हमने अभी देखा, x हमने अभी देखा वन पॉइंट समथिंग है, okay, one point plus one point something है, तो ये हायर साइड ये लोअर साइड, ये माइनस टू है ना, तो ये हायर साइड ये लोअर साइड, तो इसकी चार्ज जो होगी वो पॉजिटिव होगी, इसकी चार्ज नेगेटिव होगी। किसके बराबर होगी? Five into x minus minus two, okay, five into x minus minus two. So Q one, या इसी पे कर लेते हैं, Q one is equal five into x minus minus two, okay, x minus minus two, x thirteen divided by one eleven use कर लेते हैं। So this implies Q one is equal five into thirteen by eleven minus minus plus two, so five into eleven into two is twenty-two, twenty-two plus thirteen, twenty-two plus ten is, uh, twenty-two plus ten is thirty-two, thirty-two plus three is thirty-five, so thirty-five divided by eleven, so Q one is equal five five twenty-five, five three, uh, fifteen, six and seventeen, one seventy-five divided by eleven microcoulomb, one seventy-five divided by eleven microcoulomb. Q one आ गया, ओके, Q one आ गया। Q two, okay, Q two ये रहा। अब दिस इज वन पॉइंट समथिंग, लेकिन दिस इज प्लस थ्री, तो ये हायर है ये लोअर है, तो ये साइड पॉजिटिव है ये साइड नेगेटिव है, और किसके बराबर five into three minus x, okay, five into three minus x, so Q two five into three minus x, okay, five into three minus x, और एक्स हमारा किसके बराबर है? एक्स हमारा है thirteen by eleven, so five into three minus thirteen by eleven, Okay, 13 by 11. So this is 11 into, uh, 5 into 11 into 3 is 33 minus 13 divided by 11. 5 into, uh, 33 minus 3 is 30, 30 minus, uh, 10 is 20, 20 divided by 11. 5 into 2 is 10, so 100 divided by 11 microcoulomb. Q2 is equal to 100 divided by 11 microcoulomb. 100 divided by 11 microcoulomb. So ये Q2 आ गया। अब Q3, Q3, Q3 यहां पर, या पहले Q4 निकालते हैं, चलिए Q3 निकालते हैं। Q3 5 into Y और प्लस 4 है। Y कितना है हमारा? Y is 2 point something, 2.5 के आसपास, 2.5 के आसपास। तो ये 2.5 है, ये, अ, 4 है, तो ये हायर साइड हुआ, तो this plate is positive, this plate is negative. और 5 into 4 minus y, 5 into 4 minus y, Q3 5 into 4 minus y, 5 into 4 minus y हमारा किसके बराबर है? Y 28 divided by 11, 28 divided by 11. So this is 5 into 44 minus 28 divided by 11. 44 minus 28, 28 2 go 30, 30, uh, uh, 10 plus 6 is 16. So 5 into 16 divided by 11. So this implies Q3 is equal to 5 into 6, 30. 5 into 5, 1 is 5, 5 plus 3 is 80 divided by 11 microcoulomb. Okay, 80 divided by 11 microcoulomb. Then Q4, <coughs> Q4 is equal to Q4 ये रहा 5। अब x और y में से बड़ा कौन है? Y जो है 2 पॉइंट समथिंग है, x जो है 1 पॉइंट समथिंग है, तो y ज्यादा है। Y, y हायर पोटेंशियल है, ये लोअर पोटेंशियल है, तो this side is positive, this side is negative. तो 5 into y minus x, okay, 5 into y minus x, 5 into y minus x. So this is 5 into y जो है वो हमने देखा है 28 divided by 11 है, 28 divided by 11 minus x जो है that was 13 divided by 11, 13 divided by 11. तो 11 तो नीचे कॉमन है, तो ये बन जाएगा 5 into 28 minus, uh, 13, uh, 8 minus 3 is 5, 2 minus 1 is 1 divided by 11. So this implies Q4 is equal to 5, 5, 25, 5 and 5 plus 2 is 7, 75 divided by 11 microcoulomb. So Q4, 75 divided by 11 microcoulomb, 75 divided by 11 microcoulomb. Then Q5, different color use कर लेते हैं. Q5 is equal to Q5 कहाँ ये रहा Q5. अब Q5 में y minus 5 और 0 है, y minus 5, y कितना है 2 point something, Where did I go? Y जो है दैट इज 2.5 के आसपास, ओके, 2.5 के आसपास। तो y 2.5 माइनस 5, तो वो तो नेगेटिव आएगा, ये जीरो है, तो ये हायर पोटेंशियल है, ये लोअर पोटेंशियल है। और चार्ज किसके बराबर होगी? 5 into zero minus times y minus 5, 0 y minus 5, 5 into 0 times y minus 5, okay, एक साइड से 0, दूसरे साइड से y माइनस 5। अब y हमारा जो है दैट इज 28 डिवाइडेड बाय 11, 28 डिवाइडेड बाय 11, ये बन जाएगा 5 into minus minus is plus 5 और माइनस वाई, वाई के बदले में 28 divided by 11, 28 divided by 11. So this implies Q5 is equal to 5 into 11 into 5 is 55 minus 28 divided by 11. So 55 minus 28, uh, 30, 40, 50, 20, 22, 27, 5 into 27 divided by 11. So this implies Q5 is equal to 5 into 7, 35. Okay, 35. 5 into 2, 10, 10 plus 3 is 13. 135 divided by 11 microcoulomb. Okay, 135 divided by 11 microcoulomb. Then we have one more, Q6. Okay, Q6. Q6. अब यहां से Y है, यहां से 0 है, तो Y ज्यादा होगा, तो ये पॉजिटिव, ये negative. So 5 into y minus 0, 5 into y minus 0. चलिए यहां पर वो कर लेते हैं। Q6 is equal to 5 into y minus 0. Okay, y minus 0. अब y हमारा 28 divided by 11 है, तो ये बन जाएगा 5 into 28 divided by 11. Okay, 28 divided by 11. So this implies Q6 is equal to 5 into 8 is 40. 5 into 2, 10, 10 plus 2 is 100, 140 divided by 11 microcoulomb. Q6 आ रहा है 140 divided by 11 microcoulomb. Is that fine? Okay, so I, I know this is a little hard chickpeas, fine, but nevertheless you just learn. X और Y दो पॉइंट्स के अननोन्स आ गए, तो ये प्रोसेस करना है। X और Y को पहले अलग-अलग निकालना है, फिर जाके चार्जेस को निकालना है। Okay, one more, one more. I know this session is a little difficult session. Difficult नहीं, थोड़ा सा लंबा हो रहा है। ओके, थोड़ा सा लंबा है, अदरवाइज डिफिकल्ट नहीं है। चलिए ये लेते हैं। सब कुछ वही करना है जो आपने पहले से ही किया है, बस एक इक्वेशन एक्स्ट्रा है। वहां पर लास्ट सेशन में एक ही इक्वेशन होती थी, एक्स वाली इक्वेशन, यहां पर दो इक्वेशंस है, एक्स और वाई वाली इक्वेशंस है। चलिए now this crazy thing, zero, zero volt, zero volt, zero volt.
यहाँ तो कैपेसिटर है, यहाँ पर भी कैपेसिटर है, यहाँ पर बैटरी है zero plus three plus three volt, यहाँ पर भी बैटरी है zero plus three, okay, three volt, यहाँ पर भी बैटरी है higher to lower zero minus two, तो यहाँ से माइनस टू है, यहाँ पर कैपेसिटर अब हैं, यहाँ पर भी अब कैपेसिटर हैं, यहाँ से यहाँ भी कैपेसिटर है, यहाँ से यहाँ भी कैपेसिटर है। तो ये पॉइंट अननोन, ये पॉइंट अननोन और ये पॉइंट अननोन, इन दो में से एक ही को आपने देना है, क्योंकि बीच में टू आपको पता है डिफरेंस टू है, तो दो में से एक ही को आपने देना है। तो इसको x देते हैं, इसको y देते हैं, तो यहाँ पर y प्लस टू बन जाएगा, y प्लस टू बन जाएगा, lower to high, negative to positive, तो y प्लस टू इस साइड से बन जाएगा। अगेन आइसोलेटेड रीजन्स लेते हैं, पहले आइसोलेटेड रीजन x के लिए लेते हैं, ये तो बैटरी है तो यहाँ से शुरुआत करनी होगी, यहाँ से फिर यहाँ से फिर यहाँ से जूम करके यहाँ पर, ये एक आइसोलेटेड रीजन आपका आ गया I R one. दूसरा आइसोलेटेड रीजन, उसमें y आना चाहिए और y वहां पर है, तो यहां से हम लेते हैं, यहां पर कैपेसिटर है, यहां पर कैपेसिटर है, तो ये छोटा ही बन रहा है, ये आपका I R two, isolated region two. Region one के लिए इक्वेशन डेवलप करते हैं, रीजन टू के लिए इक्वेशन डेवलप करते हैं, उनको सॉल्व करते हैं, एक्स और वाई निकालते हैं, फिर इंडिविजुअल चार्जेस लिखते हैं। Okay, region one I R one के लिए, ओके, I R one के लिए, नहीं, I R one के लिए अ, पहले चार्जेस को असाइन करते हैं Q one Q two. Let's suppose this is Q one here, Q two here, Q three here, Q four, Q five and then Q six. Okay, Q one के लिए, ओके, इस, uh, आइसोलेटेड रीजन में Q one, Q two, Q three और क्यू फोर आ रहे हैं, तो इनका सम जो है वो जीरो के बराबर। Q one plus Q two plus Q three plus Q four is equal to zero. Remember battery कुछ नहीं कर लेगी, battery is not source of the charge, battery just circulate charge, एक प्लेट से निकालती हैं दूसरे प्लेट को देती हैं, तो इसका आइसोलेटेड रीजन में प्रेजेंट होना कोई मसला नहीं है। तो क्यू वन अब रिमेंबर एक्स, अच्छा ये पॉइंट तो हम भूल ही गए, यहां पर यहां से एक्स है तो यहां से होगा x plus two, x plus two, okay, और एक्स वाला साइड ही आपने रेफरेंस बनाना है, ओके, एक्स वाला साइड ही आपने रेफरेंस बनाना है, तो इसके लिए one into x plus two minus zero, one into x plus two minus zero, Q one के लिए one into x plus two minus zero plus Q two के लिए, क्यू टू ये रहा, one into x minus zero, okay, one into x minus zero, one into x minus zero Q3, 1 into x minus 3, thankfully सभी 1 1 है शायद, हाँ सभी 1 1 है, so it will make our calculations easier. So x minus 3, 1 into x minus 3, so plus 1 into x minus 3, remember x से ही शुरू करना है, x ही रेफरेंस है। Q4, हाँ Q4 भी है, 1 into x minus y plus 2, okay, y plus 2, 1 into x minus y plus 2 plus 1 into x minus times y plus 2, and this all is equal to 0. This all is equal to 0. So this implies x वाले 1 2 3 और 4, 4x, y यहां पर माइनस y एक ही जगह पर है, माइन plus minus is minus, minus y, minus y, फिर कॉन्स्टेंट्स 1 इंटू 2 2, यहां पर तो 0 है, 1 into minus 3 minus 3, यहां पर plus minus minus 2, 1 into minus 2 is best minus 2 is equal to 0, plus 2 minus 2 goes to dogs, so we have 4x minus y minus 3 is equal to 0 और 4x minus y is equal to 3. तो ये एक इक्वेशन हमारे पास आ गई for isolated region 1, 4x minus y, okay, 4x minus y is equal to 3, 4x minus y is equal to 3. अब आइसोलेटेड रीजन 2 के लिए इक्वेशन लिखते हैं, उसमें कौन कौन सी चार्ज आ रही है, Q4, Q5 और Q6, तीन आ रहे हैं, और रेफरेंस रिमेंबर y को बनाना है, ओके, y वाले साइड को रेफरेंस बनाना है, सो Q4, Q5, Q6। So IR2 के लिए Q4 plus Q5 plus Q6 is equal to 0, okay, Q4 plus Q5 plus Q6 is equal to 0. Q4 1 into, अब y वाले साइड को रेफरेंस बनाना है, okay, y plus 2 minus x, y plus 2 minus x, 1 into y plus 2, y plus 2 minus x plus Q5, Q5 ये रहा, 1 into y plus 2 minus 3, y वाले साइड को रेफरेंस बना, y plus 2 minus 3, 1 into y plus 2 minus 3, फिर Q6, Q6, Q6 यहां पर Q6, 1 into y minus minus 2, okay, y reference है, y minus minus 2, so 1 into y minus minus 2, uh, 1 into y minus minus 2 is equal to 0, okay, is equal to 0. So अब सिंप्लीफाई कर ले, पहले y 1 2 3, 3y, फिर x, x तो एक ही जगह पर है, माइनस एक्स, माइनस एक्स, फिर जाके कॉन्स्टेंट्स, यहाँ पर plus two, two minus three is minus one, minus one into one is minus one, minus minus plus, plus two into one is just plus two is equal to zero. तो ये बन जाएगा three y minus x, two plus two is four, four minus one is three, so plus three is equal to zero, okay, plus three is equal to zero. So this becomes, अच्छा पहली इक्वेशन क्या है, four x minus y is equal to three. चलिए three y minus x is equal to minus three, equation two, okay, equation two. अब वन और टू को सॉल्व करना है एक्स और वाई निकालने के लिए, ओके, एक्स और वाई को निकालने के लिए। यहां पर देखिए माइनस एक्स है, यहां पर फोर एक्स है, तो इसको फोर से मल्टीप्लाई करते हैं, ओके, फोर को मल्टीप्लाई करते हैं। Equation two into four implies four into three is twelve, twelve y minus four x is equal to four into three is twelve, minus twelve, okay, minus twelve, minus twelve. चलिए फिर इसको इक्वेशन थ्री कहते हैं, हाँ थ्री। इक्वेशन वन को मैं लिखूंगा four x minus y is equal to three, four x minus y is equal to three, ये इक्वेशन वन है, equation one. Three plus one, three plus one implies, three plus one implies, okay, three plus one implies four x, four x will cancel out, twelve y minus y is eleven y is equal to minus twelve, uh, uh, subtract करें कि ऐड करें, minus twelve plus three, minus twelve plus three is minus nine. तो this implies y is equal to minus nine divided by eleven, which is zero point something, okay, zero point something. तो y इसके बराबर आ गया। तो यहीं पर x भी निकालते हैं, remember this is zero point something, nine divided by eleven, denominator बड़ा है। X निकालते हैं, x निकालते हैं, x निकालते हैं इस वाली इक्वेशन से, इक्वेशन टू से। Two implies three into minus nine by eleven minus x is equal to minus three. So this implies minus x को यहां लाते हैं तो प्लस एक्स बन जाएगा, माइनस थ्री को यहां लाते हैं तो प्लस थ्री बन जाएगा। यहां पर पहले से ही आप इसको देख लें, minus nine into three is twenty seven divided by eleven, twenty seven divided by eleven. So this implies x is equal to, x is equal to 11 into 3 is 33. 33 minus 27 is 6. 6 divided by 11. 6 divided by 11 volts.
अब ये भी जीरो पॉइंट कुछ है, लेकिन y नेगेटिव आ रहा है, x जो है पॉजिटिव आ रहा है, दैट मींस x ज्यादा है compare to y। Okay, x positive आ रहा है तो वो हायर होगा, y नेगेटिव आ रहा है तो ऑब्वियसली, uh, uh, लोअर होगा। This is zero point something, that is again zero point something. Okay, zero point six, uh, zero point five कुछ आएगा, and this will be zero point some nine, okay, uh, zero point eight, zero point eight. चलिए अब Q1, Q2, Q3, Q4, Q5, Q6 निकालेंगे। Q1 1 इंटू, अब x जो है दैट इज 0 पॉइंट समथिंग पॉजिटिव था तो ये हायर साइड ये लोअर साइड, तो इसकी चार्ज पॉजिटिव इसकी charge negative. 1 into x plus 2 minus 0, 1 into x plus 2 minus 0, Q1 is equal to 1 into x plus 2 minus 0, ये था ना, x plus 2 minus 0 1। अब x का वैल्यू 6 divided by 11, okay, 6 divided by 11, so 1 into 6 divided by 11 plus 2 plus 2, 11 into 2 is 22, 22 plus 6 is 28 divided by 11 microcoulomb. ये Q1 आ गया आपका, ये Q1 आ गया, 28 divided by 11 microcoulomb. अब Q2, Q2 ये रहा, x और 0, तो ये हायर साइड ये लोअर साइड, ये पॉजिटिव ये नेगेटिव, 1 into x minus 0, okay, 1 into x minus 0, 1 into x minus 0, different color. Q2 is equal to 1 into x minus 0, that is 1 into x के बदले में 28 divided by 11 minus 0, वो बन जाएगा 28 divided by 11 microcoulomb, 28 divided by 11 microcoulomb. Q3, Q3, Q3 ये 1, अब x जो है that is 0 point something, okay, यहां से प्लस 3 है तो ये वाला हायर साइड है, ये वाला लोअर साइड है। So 1 into 3 minus x, okay, 1 into 3 minus x, 1 into 3 minus x, so 3 minus 1 देखने की जरूरत नहीं है, x जो है वो 6 divided by 11 है, 6 divided by 11, 11 into 3 is 33, 33 minus 6 is 27, 27 divided by 11 microcoulomb, Q3, 27 divided by 11 microcoulomb. Okay. Q4, Q4, Q4 कहाँ है, ये रहा। अब x यहां पर है y plus two, y plus two, अब y जो है, y जो है हमारा वो minus nine, zero point eight, minus zero point eight कुछ, माइनस जीरो पॉइंट एट, तो 2 minus zero point eight will be one point two something, तो 1.2 यहां से, यहां से 0 पॉइंट कुछ, तो this side is higher, this side is lower, तो 1 into y plus 2 minus x, okay, 1 into y plus 2 minus x, One into y plus two minus x. तो वन लिखने की जरूरत नहीं है। Y जो है हमारा y minus nine divided by eleven, minus nine divided by eleven plus two minus x जो है हमारा, x क्या है six divided by eleven, six divided by eleven, हमने ठीक किया ना? हाँ, y plus two minus x, y plus two minus x. तो ओके, दिस इज इलेवन एलसीएम, ये minus nine, two into eleven is twenty two minus six. So Q4 is equal to 9 uh, over 6 is 15, 15 minus 15, 22 minus 15 is 7. So 7 divided by 11 microcoulomb. So Q4 is 7 divided by 11 microcoulomb. Fine. Q5, Q5 ये रहा। अब this is uh, one point कुछ, ये 3 है तो ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है। So 1 into 3 minus y plus 2, 1 into 3 minus y plus 2. So Q5, different color use कर लेते हैं। Q5 is equal 1 into क्या था, 1 into 3 minus times y plus 2, 3 minus times y plus 2, okay, y plus 2. So this implies Q5 is equal to 1 लिखने की जरूरत नहीं है, 3 plus 2 is 5 minus y जो है that is 9 divide minus 9 divided by 11, okay, minus 9, वो minus minus plus बन जाएगा, 9 divided by 11. So this implies Q5 is equal to 55 plus 9, 55 plus, uh, 9 is 64 divided by 11 microcoulomb. 64 divided by 11 microcoulomb. Okay, so Q6 y uh, negative है, minus point something क्या था, uh, minus zero point eight कुछ, माइनस ज़ीरो पॉइंट एट, तो माइनस ज़ीरो पॉइंट एट यहाँ से माइनस टू है तो वो हायर है, ओके, वो हायर है, तो ये पॉजिटिव ये negative, positive negative. So 1 into y minus minus two, Q five Q six, one into y minus minus two, y minus minus two, तो y जो है वो twenty nine minus nine divided by eleven, minus minus is plus two, तो ये eleven into two is twenty two, twenty two minus nine, okay, twenty two minus nine is thirteen, thirteen divided by eleven microcoulomb. So Q6 is equal 13 divided by 11 microcoulomb. 13 divided by 11 microcoulomb. Fine.
So that will do for this session. इस टाइप की दो प्रॉब्लम सफिशिएंट रहेंगे। ओके, दो problem, that will do for today. Okay, अल्लाह हाफिज़। Oh, look what I have done here. Look what I have done here. X is 6 by 11, not 28 by 11. X is 6 by 11. X is, X is, where is X? X is 6 divided by 11. Okay, 6 divided by 11, not 28 by 11. So let me erase it here. It is 6 divide 6 divided by 11, 6 divided by 11. So 6 divided by 11, 6 divided by 11 minus 0 is just 6 divided by 11. So 6 divided by 11 microcoulomb. Okay, 6 divided by 11 microcoulomb. So Q2 is not 28 by 11, Q2 is 6 divided by 11 micro. Okay, look again, look again. Uh, here, यहाँ पर गड़बड़ हो गई है. This is minus 2, okay, minus 2. So 3 minus 2 is 1. 3 minus 2 is 1. We have added it. 3 minus 2 is 1. 3 minus 2 is 1. Let me use the same color, 1. Then y के बदले में minus 9 by 11, वो minus minus plus बन जाएगा. So this is 11 plus 9, okay, 11 plus 9. 11 into 1 is 11, 11 plus 9 is 20. So 20 divided by 11 microcoulomb, okay, 20 divided by 11 microcoulomb. So वो वहां पर plus minus गड़बड़ हुआ था, okay.